नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि आजकल हर नए दिन कोई ना कोई नया मोबाइल फोन लॉन्च होता है, बट कुछ कुछ मोबाइल फोन ऐसे होते हैं या फिर कुछ मोबाइल फोन की सीरीज ऐसी होती है जिसका लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं। वैसे ही आज एक और नया मोबाइल फोन हम आपके लिए लेके आए हैं, जो है ओप्पो कंपनी का F twenty three five G mobile phone. जैसा कि आप सभी जानते हो कि ओप्पो की कोई भी नई सीरीज आती है तो उसके मोबाइल फोन के लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं, क्योंकि इसमें क्वालिटी होती है, डिजाइन लुक बहुत अच्छा होता है, प्रोसेसर, रैम, रोम जैसी चीजें बहुत शानदार मिलती है। तो आज इस वीडियो में हम आपके लिए Oppo F twenty three series mobile phone लेके आए हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग इसकी unboxing करेंगे और देखेंगे इसके first Look, इंप्रेशन, इसके रैम, रोम, प्रोसेसर की सारी जानकारी। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहे हमारे और आप सभी के चैनल Team Explain World में। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं बॉक्स कंटेंट में हमारे को क्या क्या मिलने वाला है। तो चलिए मोबाइल को अनबॉक्स करते हैं।
सो गाइस, ये रहा हमारा Oppo F twenty three five G mobile phone का बॉक्स। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं सामने Oppo F twenty three five G लिखा हुआ है। सीरीज का ट्वेंटी थ्री नंबर का मॉडल है, इसे ट्वेंटी थ्री दिया हुआ है। साथ में अगर आप बाहर से परचेस करते हो मोबाइल फोन शॉप से या कहीं से, तो आपको सामने में दिख जाएगा four year of lag free experience. ये मोबाइल फ़ोन के आपको specification में मिल जाएगा और बाकी चीज़ों में भी मिलने वाला है कि आपको चार साल तक का लैग फ्री एक्सपीरियंस मिलने वाला है मोबाइल फ़ोन में। साइड बाय साइड में अगर आप देखोगे तो कुछ बेसिक सी डिटेल मिल जाती है। पीछे साइड में भी आपको बेसिक डिटेल मिलती है। जैसे आपको सभी बता दूं, इसमें एक ही वेरिएंट आता है जिसमें आपको आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल के साथ आता है। वहीं हमारे पास जो आज कलर आया है वो है कूल ब्लैक कलर, जो कि हमने परचेस किया हुआ है। तो चलिए फटाफट इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं कि इसके बॉक्स कंटेंट में हमारे को क्या क्या मिलता है। सो गाइस, हम इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सो गाइस, बॉक्स ओपन करने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे को एक केस मिल रहा है, जिसे अगर हम ओपन करते हैं। सो गाइस, बॉक्स ओपन करने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे को एक सिम इजेक्ट टूल मिलता है, एक सिम इजेक्ट टूल। उसके बाद कुछ मैनुअल बुक्स जो कोई नहीं पढ़ता। उसके बाद एक बैक कवर मिलता है। क्वालिटी वाइज ओके ओके है, not good, ज़्यादा एकदम अच्छा भी नहीं बोल सकते। नॉर्मली सभी इसमें ट्रांसपेरेंट आता है। सो गाइज, उसके बाद हमें मिलता है सेल फोन। इस बार इन्होंने प्लास्टिक हटा के पेपर में डाला हुआ है। ओके, इसे भी साइड में रखते हैं। इसके बाद मिलता है हमें एक चार्जिंग अडेप्टर जो कि अस्सी what super VOOC charging के लिए दिया हुआ है। उसके बाद मिलता है हमारे को एक data cable plus charging cable type A to C. Good quality तो अच्छी दिख रही है, मोटा मोटा पीस है। तो चलिए बॉक्स कंटेंट में हमारे को इतना ही मिलता है। इन सबको फिलहाल साइड में रखते हैं और देखते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन को, इसमें हमारे को लुक डिज़ाइन किस तरह मिलने वाला है। सो गाइस, मोबाइल फ़ोन के first Look के लिए तैयार हो जाइए।
सो गाइज ये रहा हमारे मोबाइल फ़ोन का first look. हम्म design look तो बहुत प्रीमियम मिलता है और जो कैमरे के नीचे डिज़ाइन मिलता है वो तो फील होता है पूरा, बहुत अमेजिंग पीस दिया हुआ है, बहुत अमेजिंग। उसके अलावा कैमरे का डिज़ाइन सेटअप बहुत ज़बरदस्त मिलता है आपको, जैसा कि आप देख सकते हैं triple camera setup with flash light दिया हुआ है। एक two point five D curve body मिलती है प्लास्टिक बैग के साथ। क्वालिटी तो अच्छी लग रही है, क्वालिटी के हिसाब से तो एकदम शानदार लग रहा है। साइड बाय साइड भी देखोगे तो ऑन ऑफ स्विच के साथ I think fingerprint sensor attach किया हुआ है इन्होंने। डिज़ाइन एक बॉक्स शेप में थोड़ा मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको वॉल्यूम अप डाउन की और एक सिम ट्रे मिल जाता है। नीचे साइड में अगर आप देखोगे तो इस स्पीकर, चार्जिंग कनेक्टर, माइक और three point five M M audio jack मिलता है, जो एक अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है इसमें आपको। टॉप साइड में ओके ओके कुछ ऐसा खास नहीं। तो चलिए देखते हैं सिम ट्रे निकाल के कि इसमें हमारे को क्या क्या मिलने वाला है। ये एक हाइब्रिड स्लॉट मिलता है, सिंगल सिम, मेमोरी कार्ड या डुअल सिम लगाने के लिए। तो देखा जाए तो ठीक है, बजट फ़ोन है, two fifty six G B internal है, तो दो सिम कार्ड तो आप लगा के यूज़ कर ही सकते हो। सो गाइस अगर डिज़ाइन लुक के हिसाब से देखा जाए तो एक बहुत प्रीमियम फील के साथ मोबाइल फ़ोन आता है। बजट के हिसाब से देखा जाए तो एक अच्छा दिया हुआ है। चलिए फटाफट मोबाइल फ़ोन को स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि इसके डिस्प्ले विस्प्ले किस तरह हमारे को मिलता है। सो गाइस हमारा मोबाइल फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं एक पंच होल डिस्प्ले मिलता है जो कि six point seven two inches का L T P S L C D panel दिया गया है। अभी एल टी पी एस क्या है? अगर एल टी पी एस की अगर मैं बात करूँ तो ये नॉर्मली एक टी एफ टी का अपग्रेड वर्जन बोल सकता हूँ। प्राइसिंग के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसमें एक एमोलेड डिस्प्ले होना चाहिए था। इसके अलावा इसमें स्क्रीन रिफ्रेश रेट की बात करूँ तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का मिलता है। क्वालिटी वाइज तो बहुत अच्छा काम करता है। तो देखा तो डिस्प्ले क्वालिटी तो ठीक ठाक दी गई है। एक एमोलेड डिस्प्ले होता तो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन मिल सकता था। इसके अलावा अगर इसमें प्रोसेसर वोसेसर की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको कलर ओएस की लेटेस्ट वर्जन थर्टीन पॉइंट one पे मिलता है, जिसमें इंटरनल मेमोरी की बात करूँ तो to fifty six G B दी गई। इसमें एक ही वेरिएंट मिलता है आपको आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल के साथ। इसके अलावा प्रोसेसर की बात करूँ तो इसमें भी अगेन क्वालकॉम का Snapdragon six ninety five octa core processor मिलता है। इसमें रैम एक्सपेंशन का भी ऑप्शन मिल जाता है, आठ जी बी तक रैम एक्सपेंड कर सकते हो, अलग अलग फेज में चार छः आठ जैसा भी आपको चूज़ करना है वैसा कर सकते हो। वहीं इसमें एंड्रॉइड वर्जन की अगर मैं बात करूँ तो आपको एंड्रॉइड वर्जन इसमें आपको थर्टीन मिलता है। बैटरी की अगर बात करूँ तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी है, पर आपको charging support sixty seven watt का मिलता है, पर आपको जो चार्जिंग अडेप्टर मिलता है वो एटी what का मिलता है और इसमें सिर्फ सपोर्ट है सिक्सटी सेवन what का। तो ये एक थोड़ा सा अच्छा दिया है कि इसमें चार्जिंग अडेप्टर फास्ट मिलता है थोड़ा, बट जो इसकी चार्जिंग स्पीड है वो सिक्सटी सेवन what तक ही मिलती है। मतलब अराउंड एक से एक घंटे के अंदर आपको मोबाइल फोन फुल चार्ज हो सकता है, जो एक अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है। मैं अगर कैमरे की बात करते हैं, बैक में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन, टू मेगापिक्सल का डेप्थ और टू मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा मिलता है। और फ्रंट में आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। अब फोटो क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो क्वालिटी वाइज तो I think बहुत अच्छे मोबाइल फ़ोन होते हैं इसके, क्योंकि आपको सभी को पता है कि ओप्पो सीरीज़ में हर मोबाइल फ़ोन आपको बहुत अच्छे क्वालिटी के साथ मिलता है। फोटो क्वालिटी आप स्क्रीन पे देख सकते हो।
फोटो क्वालिटी की अगर बात करें तो फोटो क्वालिटी तो इसमें बहुत अच्छी क्वालिटी में आप खींच सकते हो। ये लो लाइट में फोटो है फिर भी फोटो क्वालिटी बहुत अच्छी मिलने वाली है आपको, देख सकते हो। एक जो शार्पनेस है दिख रहे फीचर्स भी दिख रहे हैं इसमें, क्वालिटी ठीक ठाक मिल जाती है आपको, कोई दिक्कत नहीं है आपको। इसके अलावा इसकी स्क्रीन पर आप हमारे फोटोज़ देख सकते हो, स्क्रीन में फोटोग्राफी के आपको हिसाब से पता चल जाएगा कि क्वालिटी वाइज किस तरह मिलता है। अगर गेमिंग की मैं बात करूँ तो इसमें आपको सिक्स स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव Processor मिलता है, one twenty hertz screen refresh rate और टू फोर्टी what का टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। तो गेमिंग के हिसाब से भी अगर आप देखोगे तो गेमिंग के लिए भी एक बहुत शानदार मोबाइल फ़ोन मिलता है। गेमिंग इसमें अच्छी क्वालिटी में खेल सकते हो। देखा जाए तो एक अच्छा पीस दिया हुआ है, इन हैंड में फील अच्छा है, फोर फिंगर थ्री फिंगर जिस हिसाब से आप खेलते हो तो आप गेमिंग के लिए तो खेल सकते हो। PUBG, free fire, C O D जैसे गेम इसमें बहुत आसानी से चल जाएंगे। एक साथ आप दो से तीन गेम भी रख सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं देगा मोबाइल फ़ोन। इसके अलावा अगर इन हैंड फील भी आप देखोगे तो इन हैंड फील भी बहुत शानदार मिलता है आपको। वन नाइन्टी टू ग्राम के करीब करीब इसका वेट है, पर वेट डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़बरदस्त मिलता है आपको, तो वेट के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। इसके अलावा सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूँ तो सिक्योरिटी में भी आपको बहुत सारा फंक्शन मिलने वाले हैं, जैसा कि मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। इसमें बायोमेट्रिक में आपको screen lock, fingerprint sensor, face lock जैसे फंक्शन मिल जाते हैं। अगर फिंगरप्रिंट सेंसर मैं लगा के देख लेता हूँ किस तरह से काम करता है। फिंगरप्रिंट सेंसर क्वालिटी वाइज तो बहुत शानदार मिलता है, पर अगर इन डिस्प्ले मिलता तो I think बहुत अच्छा होता था। ये मेरे को थोड़ा सा बेकार लग रहा है कि आपको एक साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, जो कि नॉर्मल दस पंद्रह हज़ार के मोबाइल फ़ोन में मिल जाता है। आजकल तो अठारह बीस हज़ार के रेंज में भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाते हैं बहुत से मोबाइल फ़ोन में। तो देखा जाए तो ये एक इसमें एक मेजर सा डिफरेंस बोल सकता हूँ जो अच्छा मुझे नहीं लगा है। अगर ओवरऑल मैं बात करूँ तो इसका जो बजट दिया गया है वो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दिया गया है। पच्चीस हज़ार के रेंज में आपको आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल के साथ मिलता है। बट अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो मोबाइल फ़ोन I think थोड़ा से ज़्यादा ही ओवर बजट मिलता है, क्योंकि इसमें अगर देखोगे तो एक एमोलेड डिस्प्ले होना था, पर उन्होंने एमोलेड डिस्प्ले भी नहीं दिया गया है। कैमरा क्वालिटी अच्छी मिल जाती है आपको, डिस्प्ले विस्प्ले तो अच्छा ठीक ठाक बाकी मिल जाता है। Processor एक Snapdragon six ninety five processor, जो कि इनका मेरे ख्याल से घरेलू Processor हो चुका है कि नॉर्मली हर बड़े मोबाइल फोन जैसे आप देखोगे तो रेनो एट्टी में भी सेम Processor मिलता है, इसमें भी सेम Processor के साथ आता है मोबाइल फोन। इसका एंटूटू स्कोर अगर बात करो तो सिर्फ चार लाख के करीब करीब है, बट अगर आप बजट के हिसाब से देख रहे हो तो इसमें थोड़ा सा और एक अच्छा अपग्रेड ऑप्शन मिलना चाहिए था। वहीं इसके अलावा देखा जाए तो कैमरा वैमरा ठीक ठाक दिया गया है। बस दो चीज़ में देखा जाए तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता तो और एक अच्छा ऑप्शन मिल जाता था। अगर बजट के हिसाब से बात करूँ तो बाईस तेईस की रेंज में बहुत हो गया, इससे ज़्यादा महंगा मोबाइल फ़ोन ही नहीं हो सकता था। क्योंकि अगर आप कंपेयर करो OnePlus Nord C three Lite से, तो उस हिसाब से देखा जाए तो वन प्लस का मेरे को मॉडल ज़्यादा अच्छा लगा इससे, क्योंकि उसकी क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है, प्लस साथ साथ में इसमें आपको अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं। उसमें भी आपको साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, आठ जी बी रैम के साथ आता है, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल के साथ भी वो मोबाइल फ़ोन आता है। क्वालिटी वाइज देखा जाए तो लगभग लगभग सेम है दोनों में। बजट के हिसाब से अगर बात करूँ तो ये मोबाइल फ़ोन थोड़ा ओवर बजट मुझे लग रहा है। हाँ, पर ओप्पो की एफ सीरीज़ है इसलिए आप इसे परचेस कर सकते हो, क्योंकि ओप्पो के जो फैंस हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन इसमें मिलता है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो मोबाइल फ़ोन थोड़ा सा ओवर बजट है, पर क्वालिटी वाइज आपको ठीक ठाक मिलता है। आप इसे परचेस कर सकते हो। अगर आप इससे बेटर ऑप्शन देख रहे हो और आपको बजट कम है तो आप वन प्लस का नॉर्ड सी थ्री लाइट ले सकते हो। So that's it. अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।